चार पीढ़ियों से बेच रहे हैं स्वादिष्ट वाला samosa, पांच पैसे से बेचना चालू किया था, आज आठ रुपए है।
कितना टाइम हो गया आपको ये खाते हुए?
ये छप्पन साल हो गई।
छप्पन साल।
हाँ।
लोगों ने जब इनके यहाँ का स्वाद चख लिया, उसके बाद में दूसरी जगह का उनका स्वाद अच्छा ही नहीं लगता है। इस तरह की वैरायटी बेचते हैं और एकदम प्योर ऑफ क्वालिटी बेचते हैं, जहाँ पे इनका स्वाद इतना बढ़िया रहता है ना, लोग पचास पचास साठ साठ सालों से यहीं पे खा रहे हैं और आज इनको चार पीढ़ी हो गई बेचते हुए। और इनके यहाँ के आलू पूरी samosa जो गोटा डाकोर में मिलता है वो यहाँ पे स्पेशली मिलता है और लोग यहाँ पे खाने के लिए आते हैं। और भाई कई घंटों का इंतजार करने के बाद में उनको मिलता है स्वादिष्ट वाली चीजें। और यहाँ पे स्पेशली जो भी चीज बनती है वो सिंग तेल में बनती है, इसीलिए खाने के शौकीन यहाँ पे जल्दी से जल्दी खाना पसंद करते हैं। और इनकी स्पेशली रहती है कढ़ी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट रहती है। और साथ में देते हैं भाई मिर्ची, जो कि नमक वाली रहती है, फ्राइड मिर्ची रहती है। और देखिए पूरी जो बनती है ना एकदम क्रिस्पी और करारी रहती है, उतना ही स्वादिष्ट इनका रहता है samosa, जो कि बहुत ही क्रिस्पी रहता है, दाल वाला samosa रहता है। और गुजराती है तो गुजराती जैसा टेस्ट रहेगा, थोड़ा सा स्वीट रहता है। बट यहाँ पे लोगों की भीड़ कंटिन्यूअसली रहती है और पार्सल और खाने वाले दोनों ही लाइन में लगे हुए मिलेंगे आपको, कभी भी चले जाओ। और भाई जब ये पक के तैयार होती है ना, उसका जो रंग आता है ना, देख के मजा आ जाएगा। और खाने के टाइम पे तो भाई क्या ही क्रिस्पी लगती है, बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से मस्त पोटैटो की फीलिंग, आय हाय हाय मजा ही आ जाए। एक बार अगर खा लो ना तो आपको खाने का खाते ही रह जाओ और खाते ही रहोगे, वैसा वाला स्वाद है भाई। देखिए कंटिन्यूअसली जब तक मैं खड़ा था यहाँ पे एक से डेढ़ घंटे तक, और लोगों की भीड़ कम होने का नाम नहीं ले रही थी और कंटिन्यूअसली ऑर्डर चलते रहते हैं। और यहाँ पे आपको कोई भी चीज ठंडी नहीं मिलेगी, एकदम गर्मा गर्म ही मिलेगी। और लोगों को जब मैंने पूछा कि भाई आप कितने टाइम से खा रहे हो, किसी ने पांच साल बताया, किसी ने दस साल बताया, और किसी ने तो ये भी बताया कि भाई पचास साल से खा रहे हैं, जब से पांच पैसे से बेचना चालू किया था भैया ने, जब एक samosa पांच पैसे का मिलता था, आज वही samosa सात से आठ रुपए का हो चुका है, वहां तक लोग खा रहे हैं। और देखिए भाई इनकी कढ़ी जो रहती है ना, आय हाय, मुझे तो भाई जब samosa खाते हैं ना उसके साथ में तीन चार कटोरी जब कढ़ी मिल जाए ना तो क्या ही मजा। और उतना का उतना भाई यहाँ पे लगता है पार्सल। और ये देखिए भाई ये इनके समोसे रहते हैं कच्चे वाले, उनको फ्राई करके सर्व करते हैं भाई, एकदम गोल्डन क्रिस्पी हो जाए ना तब तक उसको पकाया जाता है और पकाने के बाद में भाई सर्व करते हैं भाई। मेरा तो मोस्टली फेवरेट है इनकी दो चीज, जो कि एक तो है आलू पूरी और एक है इनका ये गोल्डन वाला क्रिस्पी वाला samosa जो कि दाल वाला रहता है। भाई एक बार ट्राई कर लो ना तो मजा आ जाए। और इनके यहाँ पे डाकोर का एक गोटा भी मिलता है जो वो भी बहुत फेमस है। इनकी पांचों पांच वैरायटी अगर कोई भी खा लो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि मैंने ये नाश्ता क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे जो भी वैरायटी मिलती है बहुत ही स्पेशली रहती है। और ये रहती है इनकी फ्राइड मिर्ची।
और देखिए भाई कंटिन्यूअसली ऑर्डर चल रहे थे। यहाँ पे 100-200 ग्राम वाले आपको ऑर्डर दिखेंगे ही नहीं, किलो में ही बात होती है, क्योंकि लोगों को अगर ले जाना है घर पे तो पेट भर के खाना है, थोड़े से कुछ नहीं होने वाला है। तो उस तरीके के ऑर्डर चले जा रहे थे और बड़े-बड़े लोग भाई बड़ी-बड़ी मर्सिडीज, बड़ी-बड़ी बीएमडब्ल्यू तक की गाड़ियों में आते हैं और यहाँ पे वेटिंग में खड़े रहते हैं। भाई दूसरी जगह उनको बोलोगे तो वो वेटिंग में खड़े नहीं दिखेंगे आपको, बट यहाँ पे वेटिंग में खड़ा होना ही पड़ता है, क्योंकि अगर स्वाद चाहिए तो आपको वेट करना पड़ेगा और वेट करने के बाद में आपको सब्र का फल भी बहुत मीठा मिलता है। इतना स्वादिष्ट चीज मिलती है ना कि आप एक बार खा लो ना तो आप दूसरी बार बोलोगे भाई मेरे को तो कहाँ जाना है, Sindicate Samosa, और वहां पे जाके ट्राई करना ही करना है।
को कितना टाइम हो गया यहाँ पे काम करते हुए?
बीस साल हो गए हैं।
बीस साल?
हाँ।
क्या बात कर रहे हो, बीस साल से आप ये बना रहे हो?
हाँ।
और उस टाइम पे क्या क्या बनता था यहाँ पे?
पूरी बनती थी, samosa बनता था, बटाका वड़ा, दाल वड़ा,
बटाका वड़ा, यानी दाल वड़ा, चार से पांच आइटम बनती थी।
पांच पांच आइटम बनती थी।
और उस टाइम पे भी ये कड़ी के साथ में खाते थे?
हाँ, एक कड़ी के साथ में खाते थे।
और क्या प्राइस था उस टाइम पे?
ये प्राइस था अपना तीन सौ अस्सी।
तीन सौ अस्सी पहले के टाइम पे, जब बीस साल पहले।
हाँ।
और अभी क्या भाव है?
अभी चार सौ है।
अभी चार सौ है, यानी ज्यादा कुछ फर्क पड़ा नहीं है।
नहीं।
और चीज पहले जैसा ही है।
हाँ।
तो यहाँ पे आपका क्या फेवरेट रहता है?
अपना samosa पहले रहता है।
samosa फेवरेट है, सिंडिकेट का samosa.
हाँ हाँ।
क्या बात है।
और बटाका पूरी, दोनों चीज़।
दोनों ही चीज। क्या बात। कितना टाइम हो गया आपको ये खाते हुए?
ये छप्पन साल हो गई।
छप्पन साल?
हाँ।
क्या बात कर रहे हो, क्या खाते हो आप यहाँ?
हाँ, samosa खाते हैं और वो, वो, वो एक छप- समोसे खाते थे हम।
samosa खाते थे।
हाँ, एक एक सर का ही वेराइटीज, एक सर का स्वाद है आज भी। और पाँच पैसे का एक खाता था मैं।
और अभी कितना हो गया है?
हाँ, अभी अभी का मैं भाव पूछता हूँ भाई, अभी क्या भाव है? नहीं नहीं, एक एक लो। नहीं, एक नंग लो। तीस रुपया। आया अभी अभी एक नंग का साठ रुपया आया।
सात रुपए उस टाइम पे पाँच पैसे का था।
हाँ, पाँच पैसे में खाया मैंने।
सही बात है।
हाँ।
तो यहाँ पे कैसा लगता है, स्वाद अच्छा लगता है?
हाँ, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। और गुलाब तेल ही वापरता है।
क्या बात है, तो सही है।
हाँ।
और भाई इनके यहाँ के कारीगर भी 20-20 साल 30-30 साल पुराने हैं। तो भाई इतनी देर होने के बाद में अब बारी थी ये सब ट्राई करने की, तो हमने भी इनकी आलू पूरी ट्राई की। भाई लाजवाब सा स्वाद था भाई, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, बट इतनी स्वादिष्ट लगी ना भाई, पहली बाइट में एकदम क्रिस्पी और बहुत ही रसीली। और कढ़ी तो भाई मैं 4-5 कटोरी पी गया था। और अब ट्राई करना था इनका जो नाम है Sindicate Samosa, उसका मेन जो कि एकदम गोल्डन वाला क्रिस्पी वाला samosa रहता है, तो उसको ट्राई करना था। भाई दिखने में तो बहुत ही बढ़िया लग रहा था, बाहर से एकदम क्रिस्पी लग रहा था और ऑयल की मात्रा देखे तो बहुत ही कम रहती है। तो बढ़िया से कढ़ी के साथ में डिप करके मैंने ट्राई किया, बहुत ही स्वाद लगा। अगर आपने हर तरह के समोसे खाए हैं तो एक बार ये Sindicate Samosa पे आलू पूरी और samosa खाने जरूर जाए।